पेंशन भोगियों के लिए अब तक की सबसे बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक पेंशन लाभार्थी हैं तो यह जानकारी आपके लिए है। देखिए, सभी पेंशन लाभार्थी पुरानी पेंशन को लेकर इंतजार कर रहे हैं कि सरकार की तरफ से पुरानी पेंशन कब लागू की जाएगी। हर राज्य में पुरानी पेंशन की मांग की जा रही है, लेकिन आपको बता दें कि कैबिनेट बैठक में पुरानी पेंशन को लेकर प्रस्ताव को मंजूरी मिल चुकी है, जिसमें छब्बीस हजार कर्मचारियों को जबरदस्त तोहफा मिलने जा रहा है। यानी कि छब्बीस हजार कर्मचारियों को पुरानी पेंशन का लाभ दिया जाएगा। अब ये छब्बीस हजार पेंशन लाभार्थी कौन है, किन्हें पुरानी पेंशन का लाभ मिलने जा रहा है, चलिए उसके बारे में हम आपको बता देते हैं। अगर आप भी पुरानी पेंशन की मांग कर रहे हैं तो यह जानकारी आपके लिए है और आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, पुरानी पेंशन की मांग करने वाले पेंशन भोगियों के लिए सरकार की तरफ से ज़बरदस्त खुशखबरी जारी कर दी गई है। आपको बता दें कि कैबिनेट ने भी पुरानी पेंशन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। हालांकि पुरानी पेंशन का लाभ छब्बीस हजार कर्मचारियों को ही मिल सकेगा, जिसका ऐलान मुख्यमंत्री द्वारा भी कर दिया गया है। देखिए, आने वाले लोकसभा चुनाव से पहले ही पेंशन भोगियों को यह जबरदस्त तोहफा जारी कर दिया गया है। अब एनपीएस पेंशन का लाभ ले रहे पेंशन भोगियों को old pension scheme का लाभ मिल सकेगा। आप किस राज्य से हैं, क्या आप भी पुरानी पेंशन की मांग कर रहे हैं कि पुरानी पेंशन लागू हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर अपने राज्य का नाम जरूर बताइएगा। देखिए, नए साल में महाराष्ट्र सरकार राज्य के सरकारी कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दे दिया गया है। आगामी लोकसभा चुनाव से पहले महाराष्ट्र कैबिनेट ने गुरुवार को एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, जो नवंबर 2005 के बाद नौकरी शुरू करने वाले कर्मचारी, सरकारी कर्मचारियों को पुरानी पेंशन का लाभ दिया जाएगा। इनके old pension scheme का लाभ दिया जाएगा। वह विकल्प प्रदान करता है। साथ ही आपको बता दें कि यह फैसला सरकारी और अर्ध सरकारी कर्मचारियों एवं अधिकारियों द्वारा पुरानी पेंशन योजना बहाल करने की मांग को लेकर हड़ताल पर जाने के कुछ दिन बाद आया है। यानी कि कर्मचारी जो है वह हड़ताल पर थे कि पुरानी पेंशन को लागू किया जाए और उनके कुछ दिन बाद इस प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई है। राज्य के छब्बीस हजार कर्मचारियों को मिलेगा फायदा। आपको बता दें कि महाराष्ट्र सरकारी कर्मचारी परिसंघ के महासचिव विश्वास कटकर ने कहा है कि कैबिनेट के फैसले से उन छब्बीस हजार कर्मचारियों को फायदा होगा जिनका चयन नवंबर 2005 से पहले हुआ था, लेकिन उन्हें नियुक्त पत्र बाद में मिला। इस फैसले से केवल राज्य सरकार के इन छब्बीस हजार कर्मचारियों को ही फायदा मिलेगा। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी जो सरकार की तरफ से ज़बरदस्त खुशखबरी जारी की है। महाराष्ट्र कैबिनेट ने इन छब्बीस हज़ार कर्मचारियों को छः महीने के भीतर ops इनके old pension scheme और न्यू pension scheme या न्यू pension scheme ठीक है दोस्तों के बीच चयन करने और अगले दो महीने में संबंधित दस्तावेज अपने विभागों में जमा करने को कहा है। अगर आप भी महाराष्ट्र के हैं और आप पुरानी पेंशन लेना चाहते हैं तो आप जल्द से जल्द यह कार्य कर लें। इससे पहले कई राज्य में पुरानी पेंशन योजना लागू की जा चुकी है। वहीं पिछले काफ़ी समय से देश भर में old pension scheme लागू करने की मांग की जा रही है। तो आपका कौन सा राज्य है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। अगर आप महाराष्ट्र के हैं तो आप जल्द से जल्द अपने कार्यालय में जाकर ये दस्तावेज जमा कर दें। अगर आपको ओल्ड एज पेंशन चाहिए तो अगर आपको old pension scheme का लाभ चाहिए तो आप old age old pension scheme के संबंध में दस्तावेज जमा करें। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।